Welcome to Khushi good life channel. ये money plant का पौधा है और मेरे पास ना दो तीन पॉट्स में लगे हुए हैं। बास्केट है नहीं मेरे पास, बास्केट मैंने नहीं बनाई है इसकी। और ये देखिए मोस्टिक पे भी लगा हुआ है और दो पॉट्स में मेरे पास इस तरह से लगे हुए हैं, लगा हुआ है और एक नीचे है, वो भी बड़ा पॉट है, हैवी पॉट है। तो तीन पॉट्स में मेरे लगे हुए हैं और छोटे छोटे तो पॉट में लगे हुए हैं। तो मेरे पास बास्केट नहीं है, तो आज मैं सोच रही हूँ बास्केट बनाऊँ। तो बास्केट बनाने के लिए पहले मैं यहाँ से कटिंग्स निकाल लेती हूँ। छोटी छोटी जड़ के साथ हम पत्ते से भी ग्रो कर सकते हैं money plant को, और जड़ के साथ भी अगर आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो हम पत्ते से भी ग्रो कर सकते हैं। तो मैं छोटी छोटी यहाँ काफ़ी है तो मैं निकाल लेती हूँ, ये तो एक्स्ट्रा ही है। ये देखिए इस तरह से हम निकाल लेंगे और ये निकाल ली है यहाँ से। बहुत ही अच्छी लगती है जब भी बास्केट में लगाते हैं या और हैंग करती है तो ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो मेरे पास बास्केट नहीं थी तो मैं बास्केट तैयार करूँगी आज money plant
कटिंग्स मैंने इसकी निकाल ली है और सारी रूट के साथ है।
ये हम बास्केट तैयार करेंगे और बास्केट ये मैंने ले ली है और इसके लिए मैंने कपड़ा भी पहले से काट लिया है।
तो चलिए लगा ले।
तो इस तरह ये मेरे पास कोई पुरानी टोकरी होगी थी, देखिए यहाँ से टूट भी गई है ये, तो इसको मैं बांध दूँगी तो बाद में, लेकिन पहले प्लांट लगा लेती हूँ इसमें। तो इस तरह से कोई भी इस तरह से कपड़ा काट लीजिए, कॉटन का हो या बोरी हो या ऊनी कोई कपड़ा हो जो पानी को सॉरी मिट्टी को बाहर ना जाने दे, तो इस तरह से कपड़ा बिछा लीजिए और इस तरह से काट लीजिए इतने साइज़ का। तो कपड़ा मैंने काट लिया है ये और इसमें बिछा देंगे। और फिर इसके लिए मिट्टी हमें बिल्कुल हल्की तैयार करनी है, बिल्कुल हल्की पोरस मिट्टी, ताकि हम बास्केट को जब लटकाए तो वज़न इसमें ना हो। तो इसलिए मैंने ये देखिए यहाँ पे थोड़ी सी मिट्टी ली है और इसमें मैंने काउडन लिया है, इसमें खाद के रूप में मैंने काउडन लिया है और हल्की सी इसमें मिट्टी है। और ये मेरे पास है कोकोपीट, तो कोकोपीट और ये सब मैं मिक्स कर लूँगी। तीन चीज़ मैंने ली है, मेरे पास मिट्टी है और कोकोपीट है और ये काउडन है, तो तीनों चीज़ को मैं मिक्स कर लेती हूँ।
ये मैंने मिट्टी यहाँ पे तैयार
कर ली है सारी, मिक्स कर ली है तीनों चीज़ को और इसको अब हम बास्केट में डाल देंगे। ये देखिए बास्केट में कपड़ा लगा हुआ है और इसको यहाँ पे हम फिल कर देंगे इसके अंदर। बिल्कुल हमारी मिट्टी ना हल्की होनी चाहिए। अगर आपके पास सैंड है तो वो भी आप डाल सकते हैं, मेरे पास थी लेकिन मैंने डाली नहीं है इसमें, तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो उससे ये है मिट्टी बिल्कुल हल्की हो जाती है, थोड़ी पोरस मिट्टी हो जाती है। तो मैंने इसमें मिट्टी कम यूज़ की है, मिट्टी थोड़ी बस एक परसेंट ली है और इसमें खाद ली है और कोकोपीट है, तो तीनों चीज़ को मिक्स कर लिया और भर लिया है इसके अंदर।
और ये देखिए बहुत ही हल्की बास्केट है हमारी, बहुत ही हल्की, हमें हल्की ही रखनी चाहिए।
बास्केट
बनाए तो मिट्टी इतनी रखनी चाहिए ताकि हमारी जो बास्केट है, ये बास्केट है, इससे बाहर नहीं आए। ये देखिए दो इतनी मेरी अभी मिट्टी रह रही है, इतनी मिट्टी अभी रह रही है यहाँ पे, इतनी बाहर रह रही है, मतलब इतनी अंदर है मिट्टी, तो हमें इतनी बनानी चाहिए कि बाहर नहीं आए, क्योंकि जब हम पानी डालते हैं तो कई बार भी आ, बा, मिट्टी बाहर आ जाती है और जब बारिश का पानी लगता है तो छींटे जब इसके ऊपर पड़ती है तो छींटे निकल निकल के बाहर आ जाती है ताकि हमारी बास्केट से बाहर नहीं आए।
इतनी डालनी चाहिए मिट्टी।
बास्केट से बस थोड़ी सी ए, एक उंगल नीचे रह जाए, इतनी हमें इसमें मिट्टी भरनी चाहिए। और इसमें अब ये जितनी भी कटिंग्स है ये हम इसमें लगा देंगे इस तरह से। रूट के साथ है तो बहुत ही जल्दी से ग्रो हो जाएगी।
हैंग करने वाला प्लांट लगाते हैं तो बास्केट में साइड साइड में आप लगाइए इस तरह से, बीच में कम लगाइए, बीच में मैंने एक ही लगाया है, ये देखिए बीच में एक ही लगाया और साइड साइड में लगाई है ताकि ये हैंग करेगा तो नीचे की साइड लटकेगा। इस तरह से आप साइड साइड में चारों तरफ से लगा दीजिए पूरा और बीच में एक लगा दीजिए जो हैंग करेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। और इसमें पानी दे देते हैं।
और अब हम इस पर पानी दे देंगे, बस पत्तियों पे हल्का हल्का स्प्रे कर देंगे, ज़्यादा पानी हम इसमें नहीं देंगे, ऊपर ऊपर हल्का हल्का। और दो तीन दिन बाद इस पर स्प्रे करते रहेंगे, ज़्यादा पानी हम इसमें नहीं देंगे, बस पत्तियों को थोड़ा सा नहला देंगे डेली हम इस पर। दूसरे दिन आप इस पर स्प्रे कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छे। और ये जब भर जाएगा तो बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। और अभी इसको हम छाया में रख देंगे। ये देखिए सारा पत्तियों को मैंने स्प्रे कर दिया है और नहला दिया है पत्तियों को। तो बस इतना ही पानी हमें देना है और अब इसको हम छाया में रख देंगे।
हमारी हो गई है तैयार और मैंने इसको हैंग कर दिया है और अब इसको ऊपर अभी नहीं लटकाऊंगी क्योंकि धूप है, तो मैं इसको इंडोर ही इसको लटका देती हूँ। यहाँ पे इस तरह से मैं इसको हैंग करूँगी तो और बहुत ही हल्की है, देखिए मैंने बिल्कुल ज़रा से हाथ से पकड़ा हुआ है, बहुत ही हल्की है, लाइट वेट है बिल्कुल, और कितनी खूबसूरत लग रही है ये बास्केट।
ये मेरे कपड़े का स्टैंड है, इसी पे मैंने इसको हैंग कर दिया है।
तो इसको यहाँ पे।
यहाँ पे इसको लाइट भी मिलती रहेगी, धूप इसको नहीं लग रही है बिल्कुल, इसको लाइट मिल रही है, तो बस हल्की सी इसको लाइट मिलती रहे तो अच्छे से चलेगी और खूब अच्छी लग रही है बास्केट तैयार होके। ये देखिए।